हस्बैंड वाइफ की कुछ ऐसी परेशानी चल रही है या मनमुटाव या कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है, क्या कुछ ऐसी रेमेडीज़ वो कर सकते हैं कॉमनली कि ये जो स्थितियां उनके घर में बनती हैं या उनके रिश्तों में आती हैं वो दूर हो जाएंगी?
हाँ, बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा मैम। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि जो हस्बैंड वाइफ के रिलेशन है, इसमें इससे पवित्र रिश्ता दुनिया में कोई नहीं होता।
जी।
दुनिया में सभी रिश्ते बेमानी हो सकते हैं, लेकिन एक हस्बैंड के लिए उसकी वाइफ और एक वाइफ के लिए उसका जो हस्बैंड है, वो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। और अगर कहीं ये रिश्ता ख़राब हो जाए तो वो सिक्का दोनों तरफ से खोटा हो जाता है, चाहे वो पत्नी की तरफ से लेके चलिए या पति की। ये रेल की वो पटरियाँ हैं जो संग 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 चलेंगी और ये वो नहीं मिलने वाली नहीं, ये मिलने वाली पटरियाँ हैं। मैं आपको दो तीन चीज़ों की राय देना चाहूँगा। सबसे पहली बात, मैं बड़े स्वाभाविक और छोटे छोटे उपाय मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहली बात, अगर आप आ, मेरी ये सब चीज़ें धीरे धीरे माने तो आप सभी चीज़ों पे आपको और भी फ़ायदे मिलेंगे। जैसे पति पत्नी के लिए खास करके दो हंसों का जोड़ा अपने बेडरूम के अंदर लगाइए।
जी।
ये आपको कहीं से भी, छोटी मोटी मार्केट से भी, छोटी मोटी दुकान से भी मिल जाएगा। कैसा भी हो, छोटा हो, बड़ा हो, पीतल का हो, सिल्वर का हो, स्टील का हो, कोई फ़ायदा नहीं, फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन उनको, उन दोनों की चोंच आपस में जोड़कर आप अपने पास रखिए, ये आपको आ, आपको पॉजिटिविटी मन में देगा।
जी।
दूसरी बात, अगर आपको लगता है कि अभी इससे बात नहीं बन रही है तो गौरी शंकर रुद्राक्ष हम बोलते हैं, या दो मुखी रुद्राक्ष, थोड़ी है तो दो मुखी पहन लीजिए, ज़्यादा समस्या है तो गौरी शंकर रखिए।
जी।
ये रुद्राक्ष रखने से, पहनने से या इनका जल पीने से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। कभी-कभी जहाँ पर शिव परिवार की स्थापना हो और महागौरी की और भगवान शिव की जॉइंट प्रतिमा हो, वहाँ आपको जाकर माथा टेकना या वो रुद्राक्ष जो है उनको छुआ के और वापस घर लाने से और अपने पास रखने से, अपने घर के पवित्र स्थान पर रखने से आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। तीसरा, आपको जब भी आप अपने घर में खाना बनाएं तो कोशिश ऐसा कीजिए कि आप पीतल की थाली या प्लेट में या परात में आटा गूंदिए और हो सके तो अपने जो आपकी जो किचन है उसके अंदर कोई ना कोई इस तरह से छोटा सा मंत्र चलने दीजिए जिससे आपको फ़ायदा मिले। जो भी मंत्र जिससे आपको, आप गुरबानी का पाठ लगा सकते हैं, आप रामायण के दोहे लगा सकते हैं, आप कुछ भी लगा सकते हैं, ये आपको फ़ायदा देंगे।
जी।
इसे छोटे छोटी चीज़ें करने से आपको फ़ायदा मिलेगा। हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी की कुंडली में शुक्र डिस्टर्ब हो रहा होता है तो उसके रेमेडीज़ करने से भी फ़ायदा मिलता है। और मैं अपनी माँ, खास करके अपनी बहनों को बोलना चाहूँगा कि अगर आप, क्योंकि हम, हम पहले प्रथा चलती थी सर, आप देखिए आज भी राजस्थान या इस साइड जाएंगे महाराष्ट्र की तरफ, तो कोई भी गृहिणी ऐसी नहीं है जिसके सर पे दुपट्टा नहीं होता, वो सब दुपट्टा रखती है और उनकी गृहस्थ ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी चलती है।
जी।
जिस तरह से आज की डेट में आज की जो हमारी युवा पीढ़ी है, जिसमें मैडम आप भी आते हैं, हम लोग अपने सर पे किसी तरह का कोई वस्त्र नहीं रखते हैं और ये एक पूरा फैशन हो गया है।
जी।
फैशन तो ठीक है, लेकिन इससे हमारा गृहस्थ ज़्यादातर ख़राब होता है। मैंने कई प्रोग्राम्स में पहले भी बोला है, तो सर रख पे कपड़ा दुपट्टा रखना शुरू करोगे तब भी घर बस जाएगा, नहीं रखना चाहते हो तो छोटा सा सोने का क्लिप या छोटा सा हेयर पिन बना के अपने हेयर बैंड के साथ लगाओ ताकि सर पे सोना टच होता रहे। जो भी गृहिणियाँ उनकी शारीरिक प्रॉब्लम या उनकी कैसी भी प्रॉब्लम उनको लाइफ में आ रही है, सर पे सोना लगने से उनकी प्रॉब्लम्स को 70 से 80% आराम मिलेगा। मैं आपको ये चैलेंज से बता रहा हूँ, मेरा 15-16 साल का अनुभव है। मैंने ये चीज़ को चमत्कारिक रूप पर बहुत अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में, अपने, अपने बहनों भाइयों में, भाभियों में, सब में बहुत बार आजमाया है। ऐसा आपको करना चाहिए। इसीलिए कन्यादान के समय हमारे जो पिता, वधू के जो पिता हैं, वो अपने सर, आप देखेंगे कन्यादान के समय सर पे सोना लगाते हैं।
जी। जी।
ये हमारा रिचुअल था। ये आजकल हम लोगों ने इसको फैशन में छोड़ दिया, लेकिन आप ये लेके चलिए कि आप अपनी माताओं से, अपनी, अपनी दादियों से जब ये पूछोगे तो पिता कन्यादान के समय अपनी बेटी के सर पे सोने का कुछ ना कुछ आभूषण कन्यादान के समय देता था। वो आभूषण ज़िंदगी में शायद ही कभी किसी ने पहना होगा, क्योंकि उनको लगता था ये मांग टीका है, ये बड़ा है, ये ऑड हो जाएगा।
जी।
लेकिन आप देखेंगे आज भी हमारे भारत की कई ऐसी प्रांत हैं जहाँ पर वो पहना जाता है और उनकी गृहस्थी ज़्यादा अच्छी। तो मेरी आपसे सलाह है, पिता से लीजिए, पिता से संभव नहीं है तो हस्बैंड से बनवा लीजिए, छोटा सा बनवाइए, जितनी आपकी समर्था है उतना बनवाइए, पर अपने सर पे सोना लगा के रखना शुरू कीजिए, आपको फ़ायदा मिलेगा। इतने शब्दों के साथ अपने, अपनी वाणी को विराम देते हैं।
जी।
धन्यवाद।
नेक्स्ट लाइव में मिलेंगे, धन्यवाद।